हेलो असलाम आलेकूम माई यूट्यूव फैमिली तो जैसे के मैंने वादा किया है कि आपको जाद से जादा मेकप की वीडियो मैं बक्राई से पहले दूंगी तो एक मैंने नाइट पार्टी लुक क्रिएट करा है यह है अरूज इनके फेस पर तो यह हैं का लुक अगर आप करें सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड और फैमली के साथ शेयर करें तो फ्रेंड्स यहां पर अरूज है और मैं कैमरा सेट कर रही हूं यह बारीक से अरूज आ गई है मेरे सामने पतली दूबली सी बहुत जादा यह रूज बैठी है अब मैं अरूज का मेकप लोग क् अरूज की बेस बनाना स्टार्ट करूंगी अरूज अपना को देख रही कि मैं सही लग रही हूं सैट्टूं के नहीं तो यहां पर मैं अरूज के फेस पर डर्मा 45 कलर क्रिस्टीन कंपनी का डर्मा 45 पूरे फेस पर अप्लाए करूंगी जिससे इसके डार्कर पोर्शन ऑव स्किन जैसे के अपर लिप्स आई डार्क सरकल सब कुछ में इससे कवर करूंगी डर्मा 45 कलर की स्ट्रिक से तो मैंने यहां पर कवर्जर में शुरू कर दिया हर जगा स्किन पर स्पॉर्ट्स लगा रहे हूं डर्मा 45 कलर से उसके बाद मैं अप्लाए करूंगी पिंग कलर की स्ट्रिक जैसे काशी पिंग कलर की बेस बनाते हैं तो यहां पर मैं क्रिस्टीन कंपनी की पिंक रोस कलर की स्ट्रिक यूज कर रही हूं और उसके फेस पर लगाने के लिए और इससे मैं इसका हाइलाइट पॉर्शन हाइलाइट करूंगी तो यह मैं इस्ट्रिक लगा दी है और यह पॉर्शन में हाइलाइट करूंगी फोर हेड़ पर चिन पर अपर लिप्स पर अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छी तरीक से पूरे फेस पर ब्लाइट कर दूंगी गर्मियों में दोस्तों आपको प्रामर यूज करने की ज़रुत नहीं परसी नीट नहीं होती आप विदाउट प्रामर भी अपनी बेस बना सकते हैं सर्दियों में प्रामर मस्ट होता है अब मैं यहां पर मिस्ट रोस कंपनी का मिंडरल पाउडर पूरे फेस पर बेकिंग पाउडर की तरह अपलाए करूंगी मैं इसे गीली को बना के बेस नहीं बनाऊंगी बिकॉस मुझे ब्राइडल लुक में चाहिए मुझे सिंपल एक कालर देरी हूं क्रिस्टीन कंपनी का डार कर ब्राउन शेड है जिसके लिए मैंने बुरिश अपना गीला के रवाय मेकप सिक्षर स्प्रे से इनकी अरूची आइब्रोज नहीं बनी वी बिकॉस यह चोटियां भी आपको दिख रहा है इनकी आइब्रोज नहीं बनी वी है पर यह देखी कितना प्यारा शेप आगया है प्रोस्ता अब माशालवास से बेस भी कितनी ग्लोइंग और अच्छी नजर आ रही है पर अफसोस फ्रेंट लाएट चली गई ओ नो अब हम आके बैठें बाहर वहां पर हमने परी राउंड लाइट को यूपियस में लगाया है और यह जोब को बहुत सारी लाइट मूपे पड़ती वी नदर आ रही हमारी ड्राउंड लाइट की है तो आप इससे थोड़ा सा हमारे काम देखें घर में ऊपर लाइट नी चलरे सिर्फ राउंड या फेज पर पढ़ी तो बहुत जादा पढ़ रही है कि तो मैं यहां पर इसके फेस पे कंट्वर्न कर रहे हूं कंट्वरिंग कि प्रिस्टीन कि क्रिस्टिन के क्यूंकि से हमारे पीचर और और दौर र तो इनके चीज को थोड़ा सा निकालने के लिए में पहला के एपल वे में एपल स्टाइल में इन पर ब्लॉशॉन लगा रहे हूं तो यहां पर मैंने अच्छे से मर्शिंग कर दी ब्लॉशॉन की ताकि इनके चीक्स थोड़ा से तो नजर आएं तो मैंने यहां पर इसका फेस्ट थोड़ा सा हल्दी कर दिये ब्लॉशॉन लगा कर अब मैं इस पर लगाऊंगी हाईलाइटर अम में अरूच की चिक बोन पर हाईलाइटर यूज कर रही हूं और नोस पे और चिन पे और फोर हेड पे हर जगा रूची में हाइलाइटर अप्लाए करें हाइलाइटर से आप लोग बहुत अच्छे लगते हैं और आपके अगतादा भर-भर के हाइलाइटर लगाना चाहिए और जादा अच्छी आपके परस्टनल्टी लगती है और देखे हैं रूची एकदम चिक्स भी नदर आने लगे पतले से पेस्पे ज़र अच्छे लगने लगे और प्यारी लग रही है रूच माशल से ग्लोइंग बेस बनी है इनकी अब मैं कंटूरिंग कलरी डार्क ब्राउन ले रही हूं ट्रिस्टीन का और इनकी आँखों प आपकी आँख नजर आएगी तो मैं यहां थोड़ी टेक्निकली काम करें उनके बहुत बड़ी-बड़ी से बना रही हूं मॉडल टाइप तो मैंने यहां पर एक डी क्रियेट करनी शुरू करी है डार्कर ब्राउन से दोनों आखों में मैंने डी बना दी है और का फ्लो आउट नीचे ना हो और मेरी बेस गंदी ना हो तो मैंने यह जो डी क्रियेट कर दी है अच्छे से मैं देख रहूं के बराबर है मेरी डी इसलिए कि दोस्तों यह बहुत बुरह लगता है कि एक अंग डिफरेंट और एक अंग डिफरेंट तो आप यह जरूर चेक कर लें कि आपकी दूरों के बराबर हो उसके बात प्रिम है अपना आईशेडो पैलेट ले रह स्कूल बंध है अरुच फ्री फ्री है अब इंशाल्ला दो चाल लुक और मैं रूच के फेस्पे क्रेट करके दिखाऊंगी आपको विकास लॉग्डाउन गयर जैसे स्कूल सो बंध है तो अरुच मेरे पास असानी से आ सकती है इसलिक अरुच स्कूल बंध है तो अब यह अरुच के आइस पे आइक वागरीन कलर का कूल सा शेड पहला के लगा रहे हूं जो हमें गर्मी अंदर ठंड़क का ऐसा वजला है समंदर के पानी जैसा एकवा ग्रीन कलर है मैं पूरी आई लिट पे उस डी के अंदर वह कलर फहला रहे हूं है यह बहुत अच्छ सा शिम् अब माशालों से अरूच का कलर फेर है तो अरूच पे बहुत सूट कर रहा है तो यह अरूच पे बहुत सूट कर रहा है कलर दूसरी आई बेबी डी के अंदर मैंने वही शुम्री कलर लगा दिया है और यह दिखें आईस का कितना ब्यूटिफल लुका है अगर इस वक मैं अरूच को लेंस लगाती तो और भी प्यारी और फुश्वरत नजर आती है आईस मैंने कुछ भी इसकेप नहीं कर रहा है आप लोगों के सामने ही कर रहे हूं कुछ वीडियो काटी नहीं है कुछ भी नहीं है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ जाता है यह जो मैंने डी क्रिएट कर देती उसके अंदर मैंने एक एक्वा क्रीन ग्लोइंग लीट अच्छी अच्छा सा कलर मैंने भर दिया है उसके बाद जब आपको आपके बड़ी दिखानी होगा इस तो आप नीचे सुर्मा ना लगाएं तो बैटर रहता है आप सुर्मा जब लगाते हैं तो आँख छोड़ी चोटी हो जाती है और लाइनर से भी आख का छोटा हो जा यूज करूँगी और अरूशी लिट पर हैंग फेंगे जूटर मुझे मिल गारा है अंधिरे में मुझे लोगों समान भी नहीं मेल रहा है लेकिन अल्ला करना यह हुआ कि मुझे हैंग फेंगे क्लीटर मिल गा एक्वाग्रीन और ही और यह मैं स्टैंटर में लगा रही तो फ्रेंग्स मैंने हेंग फैंग के ग्लीटर सेंटर अप्लाय करें यूंद दोनों आइस में बहर भर के हैंग फैंग के एक्वा ग्रीन कलर की लिटर यूज करें होप सो कि आपको ग्लोइंग आइस नजर आजाएं यहां पर नजर आज़ाएं तो बहुत अच्छी बात है कोशिश करेंगे कि हम ॹन के बाद मैं भरीजरी नहीं लगा रही है न्याँ है बहर भर के उसके टीछ Mein कर दोंगी डार्क ब्लू आजेट होगी मैं इस्ते आँके और बड् 20 नदरा आती राको के नीचे भी डार्क ब्लू कलर दोंगी और आखो के आखी ऊपर भी लेष लाइन के साद бесп indispensable lyrics लैन दे रहीं जिन लोगों के च्छोटी हो और आपको बड्ए और खुळी दिखानी sore उस पर आप ये समंदर वाली टेक्निक यूज़ कर सकते हैं यानि समंदर की लहरो वाले कलर यूज़ करने हैं आपको तो एकदम आपकी आखे खुलतर बाहर आएंगे तो मैं लाइश लाएंगे साथ साथ यह देखें कितनी खुली और बड़ी लगए माशनला से आइस अभी दूसरी आख पर भी मैं ब्लू दे रही हूं इन्हें मौनी कलर कहा जाता है इन्हें उपर लाइटर कलर नीचे डार्कर कलर समंदर की तरह गहरी तो यह मैंने टेक्निक यूज़ कर यह आखें बड़ी दिखाने के लिए तो डार्क ब्लू कर दरकर शेडो मैंने नीचे अप्लाय कर रहे हैं और उच की आइस पर लेश लाइन के साथ साथ दोनों आइस पर अब भर के मैंने डार्कर ब्लू गुशेड अप्लाय कर दिया उश्वार आपको पिक्चर्स में सही से नदर आज़ा जाए जो शुरू में मैंने पिक्चर्स जा लादी है और नीचे नी लाइन पर भी मैं ब्लू कलर आखों के नीचे दे रहे हूं जिससे एक्तम खुक्सूरत बाहर निकल के आएंगे आखे बड़ी जिन लोगों की छोटी आखें उन पर आभी है ट्रिक यूज कर सकते हैं तो आंके बहुत खुक्सूरत और बड़ी नजर आएंगे तो जो डार ब्लू कलर का शीड मैंने लेश्लाइन ये साथ ऊपर लगाया ना वही मैं यहां पर नीचे लोड लेश्लाइन पर दे रहे हूं वाओ तो यहां पर आइस मेरे हिसाब से कंप्लीट हो गई है बस एक अच्छा सा सौफ्टर पिंग कलर में के लिप पर दूएंगे जो इनके ड्रेस को भी थोड़ा कॉंप्रिमेंट करें तो यहां पर मैं लॉंग लास्टिंग वाले मिस्ट्रोस के लिप लॉस अरूज की फेस्पिंग के लगा दिया है तो यह है अरूज का फाइनल लोग तो गाइस अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो इसे लाइक क पूरा कमप्रीड लोग वाकई माशाला से अरूज चेंज हुए है और बहुत उत्रत लग रही है तो फिर मिलते हैं इसी चैनल पर रोजाना एक या दो वीडियो में अप्लोड करती हूं तो आप लोग मेरे साथ रहिए इनको देखें और कुछ नहीं कर सकते दोस्तों कमें का बटनी दबा दो बाई बाई